अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel B's Notes Pak Jobs and Scholarship. आज की वीडियो हम Pakistan Engineering Council scholarship 2023 need base announce कर दी गई हैं। आज हम इन इस स्कॉलरशिप से रिलेटेड फुल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देखेंगे। इसका डायरेक्ट जो लिंक ओपन होता है यहाँ पे वो मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिया, आप उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम Pakistan Engineering Council scholarships के रिक्वायरमेंट्स सब कुछ देखते हैं। तो complete overview of Pakistan Engineering Council scholarship 2023। Offer degrees engineering degree, organization name Pakistan Engineering Council, sector government, type need base, apply mode आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है और लास्ट डेट थर्टी नवंबर है। एप्लीकेशन रिक्वायरमेंट्स, तो any engineering student enrolled in a program may apply, candidates may apply via postal mail. इसके लिए आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं और थ्रू मेल भी आप अप्लाई कर सकते हैं। The students must not have received any other scholarship, और जिन स्टूडेंट्स ने इसके लिए अप्लाई करना है उनके लिए मस्ट है कि वो कोई और स्कॉलरशिप रिसीव ना करते हों, अदरवाइज़ उनकी यही वाली स्कॉलरशिप के लिए जो एप्लीकेशन होगी वो कैंसिल कर दी जाएगी। मिनिमम रिक्वायर्ड जो सी जी पी ए इसके लिए वो है three out of four, three C G P A होना ज़रूरी है। मिनिमम अभी ये बताई हुई है। Inaccurate data may result in disqualification. Candidates must properly cite their university campus degree and other information. On this semester result card it must be noted the duration of the exam and the CGPA or percentage. Include every document needed for the application. आपने हर जो डॉक्यूमेंट है जिसकी ज़रूरत है इस एप्लीकेशन के लिए वो आपने साथ अटैच करना है। अगर तो आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो तो आपने हर सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे पुट करनी है। अदरवाइज़ अगर आपने थ्रू अगर आपने पोस्ट भेजनी है उनको तो उस सिलसिले में आपको साथ सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करने होंगे। तो ये इसकी रिक्वायरमेंट थी, जिसमें सबसे ज़्यादा यही है कि आपकी सी जी पी ए जो वो थ्री होनी चाहिए और आप कोई और स्कॉलरशिप रिसीव ना कर रहे हों। नेक्स्ट है नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स। इसके लिए जो डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर हैं वो है आपका सी एन आई सी या बे form, attested copy of last examination result, bona fide certificate from the home institute, matric, FSc and BSc certificates.
फादर का C N I C, matric का रिज़ल्ट कार्ड या सनद, सर्टिफिकेट ऑफ एफ एस सी या आई सी एस, जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है दोनों में से आपने वो भी साथ अटैच करना है। Statement of purpose, domicile certificate, passport size photo, ये आपने अपलोड करनी है अगर जब आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो लास्ट डेट अप्लाई की थर्टी नवंबर है। तो अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका ऑनलाइन अप्लाई हो जाएगा। तो ये आज की इस वीडियो में हमने Pakistan Engineering Council 2023 की स्कॉलरशिप से रिलेटेड फुल इंफॉर्मेशन देखी। तो आप यहाँ से ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें ताकि न्यू वीडियोस आप तक पहुँचती रहें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।